हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम UV Spectroscopy के बारे में अध्ययन करेंगे। यूवी या अल्ट्रावायलेट विजिबल Spectroscopy, जिसे हम इलेक्ट्रॉनिक Spectroscopy के नाम से भी जानते हैं। तो UV Spectroscopy में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस के रूप में हम अल्ट्रावायलेट और विजिबल रीजन का जो रेडिएशंस हैं उनको प्रयुक्त करते हैं, इसलिए इसका नाम है UV Spectroscopy. UV radiations को जब सैंपल में से पास आउट करवाते हैं तो वो सैंपल उनमें से जो रिक्वायर्ड रेडिएशंस हैं उनको ऑब्जर्व कर लेता है और उन रेडिएशन के अब्जॉर्प्शन से उस सैंपल के अंदर इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन होता है। इस कारण UV Spectroscopy को हम <clears throat> electronic Spectroscopy भी कहते हैं। यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रा हमें प्राप्त होते हैं उन इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रा के एनालिसिस के आधार पर हम क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव दोनों प्रकार के एनालिसिस या दोनों प्रकार की स्टडी कर सकते हैं। क्वांटिटेटिव एनालिसिस करने के लिए हम ये पता लगाते हैं कि कितनी रेडिएशंस अब्जॉर्ब हुई है, उसके अकॉर्डिंग जो सैंपल है या मटेरियल है उसका सांद्रता के बारे में हमें जानकारी मिलती है। तो कितना रेडिएशन से ऑब्जर्व हुआ है ये पता लगाने के लिए हम UV Spectroscopy में अब्जॉर्प्शन लॉज की हेल्प लेते हैं। तो आज के इस लेक्चर में हम अध्ययन करेंगे अब्जॉर्प्शन लॉज के बारे में, अवशोषण के नियमों के बारे में। तो UV Spectroscopy में अल्ट्रावायलेट रीजन है वो लगभग 200 से 400 नैनोमीटर का रीजन है और जो विजिबल रीजन है वो 400 से लेकर 800 नैनोमीटर तक का रीजन है। यूवी स्पेक्ट्रा प्राप्त करने के लिए हम सैंपल के ऊपर यूवी रीजन के जो रेडिएशंस हैं 200 से 800 रीजन नैनोमीटर का जो रीजन है, वो रेडिएशंस सैंपल में से पास आउट करते हैं तो सैंपल उनमें से कुछ विशिष्ट रेडिएशंस को ऑब्जर्व कर लेता है। ये एब्जॉर्प्शन डिपेंड करता है कि जो सैंपल के अंदर मटेरियल है, उसके जो मॉलिक्यूल है, उनका स्ट्रक्चर क्या है और कौन सी वेवलेंथ हम उसमें से पास आउट कर रहे हैं। तो इन्हें समझने के लिए जो ऑब्जर्वेशन नियम है उनको हम दो पार्ट में यहाँ डिफाइन कर रहे हैं। फर्स्ट है लैम्बर्ट्स लॉ और सेकेंड है बियर्स लॉ या Lambert's Beer's law. Lambert's law के अनुसार जब हम किसी निश्चित थिकनेस वाले सैंपल ट्यूब में रखे हुए सैंपल के अंदर रेडिएशंस को पास आउट करते हैं तो उस सैंपल की जो थिकनेस है, उस थिकनेस के साथ रेडिएशंस की जो तीव्रता है, इंटेंसिटी है, वो घटती रहती है। तो इंटेंसिटी में थिकनेस के साथ जो कमी है वो प्रोपोर्शनल होती है आपतित तीव्रता की। तो यहाँ पर मैथमेटिकल फॉर्म में इसको हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं कि D I that means intensity में डिफरेंस या जो चेंज आया वो upon D X D X thickness में जो चेंज आ रहा है वो प्रोपोर्शनल है आई ज़ीरो के आपतित तीव्रता के। यहाँ जो माइनस साइन है वो रिप्रेजेंट कर रहा है कि तीव्रता में कमी आ रही है। इस प्रोपोर्शनलिटी को जब हम इक्वलिटी में चेंज करते हैं तो यहाँ कांस्टेंट आ गया के। ये जो के कांस्टेंट है ये अब्जॉर्प्शन कोएफिशिएंट कहलाता है। यहाँ पर इस इक्वेशन को हम इस तरह से कन्वर्ट करके लिख सकते हैं। ये इस तरफ इंटेंसिटी फैक्टर आ गया और यहाँ कांस्टेंट के और थिकनेस फैक्टर। यहाँ पर इंटेंसिटी में जो चेंज है डी आई, वो जो मैक्सिमम चेंज है वो आई ज़ीरो से I T तक हो सकता है। आई ज़ीरो आपतित आवर्ती है, सॉरी तीव्रता है, और I T transmitted जो पारगमित रेडिएशन है उनकी तीव्रता है। और जो थिकनेस है वो एक्स बराबर ज़ीरो से लेकर एक्स तक चेंज हो सकती है। तो उन लिमिट के अकॉर्डिंग जब इनका इंटीग्रेशन करते हैं तो हमें ये इक्वेशन प्राप्त होता है। ये वैल्यू हमें डी एक्स अपॉन एक्स के अकॉर्डिंग जब इंटीग्रेशन करेंगे तो हमें ये इक्वेशन प्राप्त हो रहा है। ये लॉगरिथम ई बेस पर और इसे जब हम कन्वर्ट करेंगे तो इस फॉर्म में लिख सकते हैं। और I T is equal to I zero exponential की पावर माइनस के एक्स। तो यहाँ पर I T जो ट्रांसमिटेड रेडिएशंस हैं उनकी इंटेंसिटी है और आई ज़ीरो जो आपतित रेडिएशंस है उनकी इंटेंसिटी है। तो इस प्रकार हमने ट्रांसमिटेड जो रेडिएशंस है उनकी इंटेंसिटी को कैलकुलेट कर सकते हैं। और जब हमें ट्रांसमिटेड लाइट का इंटेंसिटी पता चल जाता है, क्योंकि आपतित का इंटेंसिटी हमें पता है, तो उन दोनों के डिफरेंस से हम मटेरियल के द्वारा कितनी इंटेंसिटी का अब्जॉर्प्शन किया गया वो हम इस तरह से डिफाइन, उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो इस प्रकार से हम जो अब्जॉर्ब रेडिएशन है उनकी तीव्रता का आकलन कर सकते हैं। जो ट्रांसमिटेड और आपतित जो प्रकाश की तीव्रता है उनका जो रिलेशन है उस रिलेशन को हम जब लॉगरिथम टेन के बेस पर रिप्रेजेंट करते हैं तो जो इक्वेशन तीन है उसको हम इस प्रकार से लिख सकते हैं। और यहाँ पर इस इक्वेशन के अकॉर्डिंग हमारे पास ये जो कांस्टेंट है वो कांस्टेंट आया के upon two point three zero three, जिसे हम अल्फ़ा से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। और ये अल्फ़ा जो कांस्टेंट है वो कहलाता है एक्सटेंशन कॉफिशेंट। तो ये बियर्स ला, सॉरी लैम्बर्ट्स ला जो ये कहता है कि किसी होमोजीनियस मीडियम में से जब हम निश्चित तीव्रता की रेडिएशंस को पास आउट करवाते हैं तो उनकी तीव्रता में जो कमी, थिकनेस के साथ जो कमी आती है वो आपतित प्रकाश की तीव्रता के समानुपाती होती है। नेक्स्ट जो नियम है अब्जॉर्प्शन का वो है बियर्स लॉ या लैम्बर्ट्स बियर्स लॉ के नाम से भी इसको हम जानते हैं। <clears throat> तो यहाँ पर लैम्बर्ट्स लॉ से डिफरेंस ये है कि यहाँ पर ये कहा गया कि जो आपतित प्रकाश की तीव्रता में थिकनेस के साथ जो कमी आएगी वो कमी आपतित प्रकाश की तीव्रता के अलावा जो मीडियम हमने लिया है, जो पदार्थ हमने लिया है उसकी सांद्रता पर भी डिपेंड करेगा, दोनों पर डिपेंड करेगा। बियर्स लॉ ने बताया कि कंसंट्रेशन पर डिपेंड करेगा, और जब हम लैम्बर्ट बियर्स लॉ की बात करते हैं तो दोनों को कंबाइंड कर देते हैं और हम ये कहते हैं कि थिकनेस के साथ इंटेंसिटी में जो कमी आएगी वो कमी आपतित प्रकाश की तीव्रता और सांद्रता दोनों पर निर्भर करती है।
उसके अकॉर्डिंग इस इक्वेशन को हम इस प्रकार से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जहाँ के प्राइम कांस्टेंट है, जिसे हम मोलर अब्जॉर्प्शन कोफिशिएंट के नाम से जानते हैं। और उसी प्रकार से जब इस इक्वेशन को हम इंटीग्रेट इंटीग्रेशन के द्वारा सोल्व करेंगे तो हमें ये इक्वेशन प्राप्त होती है, log I T upon I zero, और यहाँ पर K prime upon two point three zero three constant को हम इस प्रकार से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, और log I T upon I zero को हम अब्जॉर्बेंस ए के द्वारा रिप्रेजेंट करते हैं। इस प्रकार से हमें ये जो कांस्टेंट वैल्यू प्राप्त हो रही है, यहाँ इसकी सहायता से हम ई जो मोलर एक्सटेंशन कोफिशिएंट है उसको डिफाइन कर सकते हैं कि जब x का वैल्यू एक सेंटीमीटर हो, सांद्रता एक ग्राम पर मोल हो, उस कंडीशन में जो मोलर एक्सटेंशन कोफिशिएंट है उसका value log I zero upon I T absorbance के इक्वल होगा। ये मोलर एक्सटेंशन कोफिशिएंट को डिफाइन करते हैं इसके द्वारा। तो कई बार मोलर एक्सटेंशन कोफिशिएंट के बारे में पूछ लेते हैं, मोलर एक्सटेंशन कोफिशिएंट को डिफाइन कीजिए। जब हम यूवी स्पेक्ट्रा या इलेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रा देखें तो वहाँ पर हमें ई मैक्सिमम या मोलर एक्सटेंशन कोफिशिएंट और लैम्डा इनके बीच में ग्राफ को प्लॉट करते हैं और उसके अकॉर्डिंग हमें यहाँ इस तरह से ग्राफ प्राप्त होता है। तो जिस लैम्डा वैल्यू पर मोलर एक्सटेंशन कोफिशिएंट का वैल्यू मैक्सिमम होता है उसे हम लैम्डा मैक्सिमम कहते हैं। तो ये इस प्रकार से बियर लैम्बर्ट्स लॉ। तो ये जो अब्जॉर्प्शन के नियम हैं इनकी कुछ कमियां भी हैं, लिमिटेशंस भी हैं। जैसे ये नियम केवल जो आइडियल डाइल्यूट कंडीशंस हैं उन्हीं में लागू होते हैं और एक्सपेरिमेंट के दौरान जो टेम्परेचर है वो कांस्टेंट रहना चाहिए, जो रेडिएशंस हैं वो मोनोक्रोमेटिक होनी चाहिए, एक वर्णीय होनी चाहिए। इसके अलावा प्रोसेस के दौरान जो डाइल्यूट सॉल्यूशन हमने लिया है वहाँ पर किसी प्रकार का कोई फिजिकल या केमिकल चेंज नहीं आना चाहिए। तो आज के इस लेक्चर में हमने अध्ययन किया अब्जॉर्प्शन के नियम, लैम्बर्ट्स लॉ और बियर लैम्बर्ट्स लॉ के बारे में। आज के इस लेक्चर में इतना ही। Okay, thank you.